हेलो फ्रेंग मैं लिंग्राज पटेल किचन किंग में आप सब का सागत्त रता हूँ आज मैं आपके ले और इस न्या रिसिप्पी लेके आया हूँ आज हम बनाने वाले हैं वीरी बड़ा याने की उरत डाल की बड़ा ये खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी होता है मैं आज इसको जिस तरीके से बनाने वाला हूँ आप इसको एक बार बना के जरूर ट्रय कीजिएगा तो फिर चलिए दोस्तों आज की ये बड़ा की रिसिप्पी को बनाना स्टार्ट करते हैं ये देखिए ये उरत डाल इसको हमने 6 गंटा पहले ही भीगो के रख दिया था अब ये अच्छी तरह से फूल गया है अब हम इसमें से सारा पानी को च्छान लेंगे यह देखिए हमने इसमें से सारा पानी को छान लिया है चलिए अब हम इसको मिक्सी में डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह से पीस लेंगे लेकिन इससे पहले हम इसमें आट करेंगे दो अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्ची इसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ सा पानी ताकि पीसने में थोड़ आईजी हो चलिए अब हम इसको अच्छी तरह से पीस लेते हैं यह देखिए हमने इसको अच्छी तरह से पीस लिया है चलिए मैं आपको चेक करा कर दिखाता हूँ यह देखिए, इसको पिछने के बाद बिल्कुल ऐसा दिखना चाहिए, आभी हम सारा मिक्चर को लेके डालेंगे एक दूसरे कटोरे में, और हमने सारा मिक्चर को दूसरे कटोरे में निकाल लिया है, आभी हम इसमें एट करेंगे, थोड़ असा सूजी यानि की रावा, यह हमने इसमें इसको डाल दिया, अभी हम इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे, आभ अगर चाहें तो बिना सूजी का भी इसको बना सकते हैं, लेकिन इसमें सूजी डालके बनाने से यह थोड़ा क्रिस्पी बनता है, इसलिए हमने इसमें थोड़ा सूजी डाला है इसको अच्छी तरह से mix करने के बाद, अभी हम इसको 5 मिनिट के लिए डख के रख देंगे, तकी और थोड़ा सा अच्छी तरह से फूल जाए. पांच मिनिट हो गया, चलें खोल के देखते हैं, ये देखे, अब यह अच्छी तरह से फूल गिया है, आप देख सकते हैं, आप हम इसमें आट करेंगे थोड़ा सा अजवाईन, इसको इसमें डालने से इसमें बहुत अच्छा फ्लेब बराता है, आप हम इसको हातों से अच्छी तरह से फेट लेंगे, ताकि अच्छी तरह से थोड़ा फ्लोफी हो जाए और अच्छी तरह से थोड़ा फूल भी जाए इसको थोड़ी दिर ऐसे ही फेटने के बाद अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, स्वाद अनुसर, चेले अब हम इसको भी इसमें अच्छी तरह से मिला के और एक बार फेट लेते हैं, अब यह हमारा बीरी का मिक्सचर एकदम सॉप्ट और फ्लोफी हो गया है, चेले मैं आपको चेक करा के दिखाता हूँ, यह देखिए, अब जब भी इसको चेक करें, ऐसे पानी में डाले, अगर यह पानी में तहरने लगे तो परफेक्ट है, और यह हमने थोड़ा सा प्याज पहले ही के बाद तुरंत इसको फ्राय करेंगे, यह हमारा तेल भी गरम हो गया है, अब हम हाथों में लगाएंगे थोड़ा सा पानी, और इसके बाद लेंगे थोड़ा सा वीरी दाल का मिक्सचर, और इसको अच्छी तरह से गोल कर लेंगे, अब हम दोनों हाथों में ऐसे इसको द दिखा रहा हूँ, यह देखिए, पहले हम बीरी दाल को लेके, इसमें ऐसे होल करेंगे, और इसको लेके तेल में डाल देंगे, आप जब इसको फ्राय करें, पहले गेस को हाई फ्लो पर रखें, उसके बाद मेडियम फ्लो पर कर दें, और इसको थोड़ी दर फ्राय करने क के बाद यह देखिए इसमें बहुत अच्छा कलर आ गया है और एच्छी तरह से फ्राय हो गया है यह लिए हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं यह बहुत क्रिस्पी बना है अब हम सैम प्रोसीजर में फीरे के बार हाथों में पानी लगा के थोड़ा सा वीरी का मिक्स्चर लेके ऐसे गोल करके सेम टू सेम इसको लेके तेल में डाल देंगे और इसी तरह एक एक करके हमें सारा बड़ा को फ्राय कर लेना है हमने फास्ट बेच में दो बड़ा को फ्राय किया था और सेकंड बेच में चार बड़ा को फ्राय कर रहे हैं इसको भी थोड़ी दिर इसे फ्राय करने के बाद जब इसमें अच्छा कलर आ जाएगा इसको निकाल देंगे ये देखिए इसमें अच्छा कलर आ गया है और अच्छी तरह से फ्राय हो गया है चेली अब हम इसको भी प्लेट में निकाल लेते हैं और ये देखिए दोस्तों तो हमने साहर बड़ा को फ्रय कर लिया है अब देख सकते हैं अब हम इसके साथ खाने के लिए लेंगे टर्माटर का चटनी आप चाहे तो इसको साथ और कोई भी चटनी ले हैं दोस्तों इसको गर्मा गरम खाने में ही ज्यादा अच्छा लगता है चलिए मैं आपको चेक करा के भी दिखा देता हूं यह अंदर से कितना सौफ बना है और बाहर से कितना क्रिस्पी यह देखिए आप इसको जब चटनी के साथ खाएंगे तो मज़ा आ जाएगा दोस्तों आज कहीं मेरा बड़ा का रेशिपी आपको कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके जरूर बताइएगा तो फिर मिलते हैं मेरा नेक्ट वीडियो में थैंक्स फर वाचिंग मैं वीडियो फ्रेश्पी